आदिन नदाना विर्मनी सिख्खा पदंस्मादियानी आदिन नदाना विर्मनी सिख्खा पदंस्मादियानी कथा गाथा नंबर 65 या 65 बार बार ये बताया जाता है और बार बार बताया जाता रहेगा कि कथा कथा होती है कथा का मतलब story है कथा narrative होती है narration होती है कोई इसको कहता है कथन जो होते हैं उनको कहा जाता है और समय के हिसाब को देखते हुए व्यक्ति के हिसाब को देखते हुए example के हिसाब को देखते हुए मौसम को देखते हुए भासा को और सैली को देखते हुए कथा कार कथा को बदल देता है क्योंकि उसका मकसद होता है कथा के पीछे, कहानी के पीछे जो सार है, जो बात है उस सक को पहुँचाना उस मैसेज को पहुँचाना इसलिए कैवार जो कथा हैं वो अतिस्युक्ती में चली जाती है है पर बोल हो जाती है ना उनका सर होता है ना उनका पैर होता है बस वो कथा होती है कालपनिक होती है, चमतकारिक होती है कई वार ऐसी उचल उचल के दाइबाई पहुँच जाती है इसलिए भगवान बदुचुगी बहुत जादा दुनिया के सबसे नमबर वन के जानकार थे, मन और मस्तिक सो और व्यक्ति के चरित को देख के भाप लेते थे, कि इनके मन में क्या चला है और फूचर में क्या हो सकता है, तो उन्होंने एक अलार कलाम का सूत दिया था, वो ए नकली होता है, ऐसे ही ये अलार कलाम का सूत है, इसमें जो भी सूत डाले जाते हैं, जिन सूतों का विश्टिशन किया जाता है, उन्होंने पता चल जाता है, कि ये सूत्र भगवान बुद्ध का होगा या नहीं होगा, या समय के साथ से ठीक है या नहीं है, जिस परकार न असली नोट होता है, वो कितना भी पुराना हो जाए, वो फट भी जाए, तो भी रिजर बैंक ओफ इंडिया से उतने ही मुल्या का नोट आपको करारा कड़कता हुआ, मिल जाएगा। यही भगवान बुद्ध के जो सूत हैं, जो बलकुल प्यॉर सूत हैं, उनकी बात है कि उस समय से लेके आज तक वो नहीं बदले हैं, वो आज भी ऐसी कड़कते हुए नोट हैं। इस सूत में आपको तीन बातें चेक करने हैं, जो यह कहा गया है, क्या यह जितने लोग यहां बैठे हुए हैं, जितने परिवार यहां बैठे हुए हैं, उन सब के लिए फायदेबंध हैं। उससे के लिए कल्यान का रही हैं, सभी के लिए हैं। विदाउट एनी रेस्पेक्ट यानि बिना किसी भेद भाव के, बिना किसी बात के। तो इसका मतलब वो मसीन में चैक हो गया, वो बिलकुर खीक है, यही अलारतरम जो सूत है, उसमें भगवान बुद्र ने काहता, कि तुम मेरी बात को इसलिए मतमानों कि मैं कह रहा हूं, या कोई ग्यानी ऐसा कह रहा है, या पहले से सुना हुआ है, या परंपरा में चलाय हुआ हुआ है, या किताब में लिखा हुआ है, या टीवी पे आया हुआ है, या वाटसेप पे आया हुआ है, या फेस्टुक पे चल रहा है, या किसीने वीडियो बना के भेजा है, या कोई टेली फून पे बता रहा है, या कोई मेरा परिचित है, या कोई मेरी पती या प तो आपको पता चलेगा कि बात में कुछ लगा हुआ तो नहीं है, यानि बात दवाब में तो नहीं है, लालच में तो नहीं है, कहीं मैं लालच में दवाब में तो ये बात नहीं मान रहा हूँ, अपने मौत के वहसे तो इस बात को नहीं मानना हूँ, डर की वहसे तो नहीं तो इसका मतलब वो आलार कलाम का जो सूत्र जो भगवान बुद्ध ने जो चैक की मसीन दिया आपको कि सूत्र करेंगे उस पर वो खरा उत्रेगा यहाँ जो कथा चलती है वो कथा बड़ी मैदार बड़ी इंट्रेस्टिंग है कथा इस पिकार है कि जो पवेका है पवेका राज्य है पवेका राज्य के कुछ यो कुमार हैं यानि नौजवान हैं नौजवानों को कुमार बोलते हैं और जो यूपतियां होती हैं उनको कुम मज़ अपने साथ लिया और एक गड़ी का उन्हों ने ली गड़ी का का मतलब आज की डेट में प्रोस्टिटूट होता है इसको वैश्या भी बोलते हैं वैश्या सब तो कैसे आया यह बड़े कमाल का है क्योंकि वैसाली के जितने भी लोग हैं वैसाली एक बहुत जबर्जस थी उनको वैस्या बोला करते थे वैस्या बाद में वैस्या बना दी यानि पुरुस्तों वैस्या होगे जो खिदने बेचने का काम करते थे और महिलाओं को वैस्या बना दिया जो सरीर को खिदने बेचने का काम करती हैं जबकि ये दोनों बातें गलत हैं तरसल वैसाली के जो जैंट्स थे जो आदमी थे उनको वहिससे बोलते हैं और वहिसाली की जो महिना हैं kan na यह प्रस्चिप्रक्ष को कोई लेना दरा नहीं है क्योंकि जो व्यापार करने वाले लोग हैं उसमें वाणिजी को या वाणिजी बोला जाता है वाणिजी तो आज भी हम बोलते हैं व्यापार को और जो व्यापार है जिसको हम व्यापार बोलते हैं व्यापार का मतलब व्यापाक सबसे बना हुआ है व्यापक मतलब जो चारो तरफ सर्वस्तर दिखाई देता है जो रहता है जो एक्जिस्ट करता है यानि कि व्यापार उसको बोलते हैं जो चारो तरफ सामान की सप्लाई करता है और सप्लाई करने वाला होता है व्यापार में और वारी जिकों में हंतर है व्यापार बिना पैस थी उसने में मिलाए उनको गणिका बोलते थे गणिका तो वो एक गणिका को साथ लेके गए जिंगल में उन्हें मदमस्त हो गए सराव गएड़ा पी, सुरापी उन्हें जो मेरे मज्जज है उन्हें खाया तंबागोगर जो भी है और वो सारी नसे में धुट हो गए उधर जो गली का थी वो उनका सारा कीमती सामान लेके वहाँ से गायव होगी रफुचक्कर होगी जब उनका नसा उतरा तो उन्हें पता चला गिए जो भी कुछ उनके पास सामान था वो तो कपड़े वगरा सब कुछ ले गई तो वो बड़े परिशान हुए और वो उसको चारो तरफ ढूनने लगे जब वो उसको ढूनने लगे तो ढूनते ढूनते वहाँ उन्हें भगवान बुद्ध मिल गए भगवान बुद्धों की पारगामी हैं वो देख लेते हैं कि सामने वाले की क्या सितिय है क्या नहीं है मनों सितिय क्या है मन में क्या चला है वो तो पढ़ लेते हैं तो उन्हें यूग को ने उनसे पूछा क्या आपने एक गणी का एक महिला देखी तो भगवान बुद्ध ने कहा कि आप किसको ढूंड रहे हो तो उन्होंने कहा कि हम एक गणिका को ढूंड रहे हैं जो इस तरह से हमारे सामान को लेके भाग गई है तो भगवान बुद्ध ने कहा कि आप अपने आपको ढूंडो इतना कहना था कि उन्हों लड़कों को उन्हों कुमारों को बात क्लिक कर गई उन्हों ने कहा इसको कैसे ढूंटने हैं अपने आपको तो भगवान ने कहा आओ मैं तुम्हें सिखाता हूँ एही पस सिखो और उन्हों को धम को सिखाने के लिए लगे और वो लोग चुंकि उन्हें धम सीखने ही लाल सा थी और वो बड़े गुद्धी के अच्छे विक्ती थे वो धम में जल्दी ही सीख गए और धम सीखते सीखते सोता पन होए और सोतापन होने के वाद में वो जब उन्होंने अनात वाद यानि कि अपने के अलावा जो वाद होता है अनत वाद गोलते हैं इसको जुसमें अपना ना हो कुछ भी यानि मैं मेरा कुछ नहीं है जब उसका पाठ उसका सोत उन्होंने अभ्यास किया पड़ा तो वो लोग अ खास बात है कि धमों में कहीं से भी सुरुवात हो सकती है। अंगुली मान जैसा डांकू जो रोज आदमी मारके अंगुली टांकता था गले में वो भी यहां अरत हो सकता है, वो भी मुक्त हो सकता है, वो भी पाप से रहित हो सकता है। ये सबसे खास बात रही भगवान बुद्र ने जो धम सिकाया, उसमें कि पिछला कोई भी आपका करम हो, आप जहां से सुरुआत करेंगे, वहां से आप सुद्ध होते चले जाएंगे, वहां से आप लोगों के प्रिय होते चले जाएंगे, वहां से अपने प्रिय हो पीछे का कोई जिक्र नहीं है जो लोग किसी के पीछे की चीज़े कुरेते हैं और पीछे की चीज़े बताते हैं वो स्वेंपापी होते हैं तो कि कोई आदमी और कोई और अगर अच्छा बन रहा है और अच्छा है तो उसको जैसा है वैसा ही देखना चाहिए पीछे का उसे बारवार याद दिला कि यह यह नहीं कहना चाहिए कि तुम तो पीछे डांकू थे या चोड थे तो तुम आप कैसे ठीक हो सकते हो हो सकता है और जो व्यक्ति पीछे से ठीक चला रहा है वो कभी भी डांको चोर बन सकता है आदमी किसी भी छण डांको बन सकता है और किसी भी छण साधू बन सकता है ये भगवान बुद्ध ने जाना और भगवान बुद्ध ने इसकी प्रेक्टिस भी कराई तब एक दिन जैतवन में इसकी चर्चा चली भिकों में और ये बात हुई तब भगवान बुद्ध ने ये गाथा कही जो पहली वाली जो गाथा है गाथा नंबर 64 की उसी से रिजोइन है उसी के साथ है मुहुत मपी चे वियू पंडितंग पैरूपासती खिपंग धंवंग विजानाती जिवहा सूपरसन यथा मुहुत मपी चे वियू मुहुत मपी का मतला है मुहुत जो सब नहीं वो पाली का है मुहुत आपना सुना हुआ कि मुहुत निकलने वाला है या मुहुत आ गया या मुहुत उस दिन का निकला है या मुहुत उस दिने बढ़िया है बिसिकली कुछ समय जो नियत किया जाता है फिक्स किया जाता है उसको मुहुत बोलते हैं तो यहां मुत बोलते हैं, यानि कि थोड़ा समय, जो आपका फिक्स किया या जो थोड़े समय की quantity है, इसको छणबर भर भी बोलते हैं, मैं अगर छणबर का तो पाली के अंदर खणब बोला जाता है, मुत का मतलब है थोड़ा सा समय, मुत यानि मुठी पर समय कह सकते हैं, मुत मपी चे वियूती, मुत मपी का मतलब है आपी माने भी, यानि कि थोड़े समय के लिए भी, यदि वियू माने जानकार जो जानकारी रखता है या जानकारी चाहता है वियू, जो समझदार है, थोड़े समय के लिए भी जो समझदार पंडितंग पे रूपा सती पंडितंग मनलत जानका जो भिक्कू है पे रूपा सती का मतलब है उसकी संगत में चला जाए जा संगत में जाता है यानि कोई जानकार, कोई समजार व्यक्ति अगर थोड़े समय के लिए भी किसी भिक्को की संगती में चला जाता है तो क्या होता है खिपंग धंबंग विजानाती खिपंग का मतलब सीग्र तुरंत खिपंग धंबंग माने धंब को प्राकतिक नियमों को और विजानाती का मतलब जान लेता है यानि कि तुरंत बहुत सीग्रता से वो धम्म को जानना सूप कर देता है जान लेता है जिवा सूप रसंग यथा यथा माने जैसे जिवा माने जीब और सूप रसंग माने जो कड़ी है जो आपने तरप अधारत बनाया है जो खाना बनाया सब्जी बनाया है उसके स्वाद को जैसे ही आप जीप पे वो खाना रखेंगे आपको तुन्त पता चल जाता है कि इसका स्वाद कैसा है ठीक ऐसे ही जो समझदार व्यक्ति होते हैं अगर थोड़े समय के लिए भी वो किसी ग्यानी के साथ रह लें तो तुन्त ही ग्यान को पकड़ लेते हैं समझ लेते हैं इसस ही काथा काथा बहुत अच्छी है धन्यवाज आप सभी से ये निविदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में convert करके आगे बढ़नी चाहिए, या print में, किताब में छाबनी चाहिए, या इसकी जो audio है उसे निकाल के भीजना चाहिए, या इसका किसी पार्ट को इस्तमाल करना चाहिए, तो आपको liberty है, आपको छूट है, ये सभी copyright free हैं, आप अपने facebook पे, अपने page पे, या अपने handle पे, या link को कहीं भी share कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं, आप YouTube पे चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं, इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिसल लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम सबका है, हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सों का है उन्हीं की बात को सलभासा में बताते हैं हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पुझी आपकी है धन्यवाद तम्मं सेनं गच्छामी संगं सरेनं गच्छामी तू तियंपी बुद्ध में सेनं गच्छामी तू तियंपी बुद्ध में सेनं गच्छामी तू तियंपी धन्मं में सेनं गच्छामी तू तियंपी बुद्ध में सेनं गच्छामी तू तियंपी सेन्गं सेनं गच्छामी बुखियं पी संदम सर्णं कच्छानी ततियं पी बुद्धं सर्णं कच्छानी बुखियं पी बुद्धं सर्णं कच्छानी ततियं पी संदम सर्णं कच्छानी साथू, साथू, साथू कामेस मिच चरविर्मनी सिक्खापदं स्माधियामी कामेस मिच चरविर्मनी सिक्खापदं स्माधियामी कामेस मिच चरविर्मनी सिक्खापदं स्माधियामी